Hello guys, welcome back to the channel again. तो ये वीडियो में भी लास्ट वीडियो होगी इस कोर्स की जिसमें हम एक प्रॉपर वेबसाइट क्रिएट करने वाले हैं। बट फॉर अ चेंज हमने क्या कर दिया है, अभी इस वीडियो को थोड़ा सा अलग बनाते हैं कि जैसे कि आप कोई भी वेबसाइट सिर्फ 10 to 20 minutes में क्रिएट कर सकते हैं। जस्ट बाद में आपको क्या करना होगा कि उस वेबसाइट के आपको इमेजेस चेंज करने होंगे, कंटेंट चेंज करना होगा, उसके बाद उसका डिज़ाइन अगर आप चाहते हो तो आप चेंज कर सकते हो ईजिली। ठीक है, तो हम देखते हैं ये हम कैसे कर सकते हैं। ठीक है, तो पहले तो हमें सबसे पहले ऐसा थीम चाहिए जो स्टार्टर साइट को सपोर्ट करता हो, मतलब ऐसे थीम जो हमें डेमो इंपोर्ट करने का ऑप्शन देता है। तो ऐसी थीम सबसे बेस्ट है अगर आपको कोई भी वेबसाइट बहुत ही जल्दी बनाना हो। ठीक है, तो सबसे बेस्ट थीम इसके लिए है एस्ट्रा थीम। ओके, जैसे कि मैं अपीयरेंस में थीम्स में जाऊंगा तो एस्ट्रा थीम हमने पहले से ही इंस्टॉल करके रखा हुआ है इसमें। ओके, तो अगर आप इसको इंस्टॉल करते हो तो आपको एक एक्स्ट्रा ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे एस्ट्रा ऑप्शंस करके। ठीक है, अपीयरेंस के अंदर अगर आप उसके अंदर जाते हो, ओके, उसके अंदर जाने के बाद देखो आपको ये जो राइट साइड है उसमें आपको मिलेगा choose from over 150 beautiful templates and kick start your project. मतलब अभी हमको क्या मिल रहा है, 150 टेम्पलेट्स मिल रहे हैं जिनमें से हम कोई भी वेबसाइट का टेम्पलेट हमारे वेबसाइट में इंपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो सिंपल आपको क्या करना है, जस्ट देखो यहाँ पे ऑप्शन दिया है इंस्टॉल इंपोर्टर प्लगइन, इसको क्लिक करना है तो ये एक्टिवेट हो जाएगा। ओके, एक्टिवेट होने के बाद डायरेक्टली आप इस पेज पर आ जाओगे। ठीक है, इस पेज पे आने के बाद देखो ऊपर आपको ऑप्शन मिलता है, ये पहले है ऑल, इसमें से आप कैटेगरी चूज कर सकते हो कि आपको कौन सी वेबसाइट बनानी है। ओके, अगर आप पेड प्लान नहीं लेना चाहते तो सिंपल जस्ट यहाँ पे याद रखना है फ्री पे क्लिक करना है, ताकि आपको सारे जो फ्री थीम्स है ना वही मिले। अगर आप ऑल पे भी रखते हो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जिन पे ये प्रीमियम लिखा है ना वो आप टेम्पलेट इंपोर्ट नहीं कर सकते आपके वेबसाइट में। ठीक है, तो हम पहले से इसको फ्री कर देते हैं ताकि हमें बाद में प्रॉब्लम ना हो। ओके, ये करने के बाद आप यहाँ से सिंपली सर्च भी कर सकते हो कि आपको कौन से रिलेटेड टेम्पलेट चाहिए, तो वो भी आप यहाँ से सर्च कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद हमको ऑप्शन मिलता है, ये दोनों जस्ट फेवरेट का है और ये ऑप्शन है लाइब्रेरी को फिर से रिफ्रेश करने का। अगर ये कर दोगे तो वो देखेगा अगर कोई और टेम्पलेट्स आए हैं तो वो अपडेट कर देगा। ठीक है, उसके बाद लास्ट ऑप्शन है जो कि इम्पोर्टेंट है, वो है पेज बिल्डर सिलेक्ट करने का। ओके, अभी के इस सीरीज में हमने सिर्फ ग्यूटेनबर्ग पेज एडिटर देखा है, हमने ना ही एलिमेंटर देखा है, ना ही बीवर देखा है, ना ही ब्रिजी देखा है। तो ये एलिमेंटर भी फ्री पेज बिल्डर है, अगर आप चाहो तो देख सकते हो। हम इसे अगले कोर्स में कवर करने वाले हैं, वो भी बहुत ही डिटेल में। तो अब क्या करेंगे हम, तो अब तक तो हमने ग्यूटनबर्ग देखा है, तो हम सिंपली यहाँ पे क्या करेंगे, ग्यूटनबर्ग को क्लिक करेंगे। ओके, अभी ग्यूटनबर्ग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टेम्पलेट रिफ्रेश हो जाएंगे। अभी यहाँ से आपको कोई भी टेम्पलेट ढूंढना है आपको जो अच्छी लगे, ठीक है। तो हम नीचे स्क्रॉल करके सिंपल एक अच्छा वाला टेम्पलेट ले लेते हैं कोई भी। ओके, ये जो है ऑनलाइन हेल्थ कोच, हम इस पर क्लिक करेंगे। ओके, क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पे आपको पेजेस मिल जाते हैं, जैसे कि होम पेज हो गया, ऑल कोर्स पेज हो गया। ओके, अगर यहाँ पे आके आप स्क्रॉल करोगे तो आपको पेज का लेआउट भी दिखाई देगा। ओके, उसके बाद अबाउट वाला पेज भी है और उसके बाद जो लास्ट वाला कॉन्टैक्ट पेज है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। ओके, अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगता है तो आप क्या कर सकते हो, इसको देखो नीचे ऑप्शन मिलता है कंप्लीट इंपोर्ट साइट, या फिर आप सिर्फ कॉन्टैक्ट पेज का टेम्पलेट भी ऐड कर सकते हो। अगर आपको चाहिए अबाउट वाला, अबाउट पे क्लिक करना है तो import about template, all courses पे इंपोर्ट ऑल कोर्सेज। तो हर एक पेज का अलग अलग भी कर सकते हो या फिर कंप्लीट साइट को भी इंपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है प्रीव्यू का। अगर इस पर क्लिक करोगे ना तो आपको ये जो पूरी वेबसाइट है ना, ये जो पूरी वेबसाइट का टेम्पलेट है ना, वो देखने को मिलेगा। देखो अभी इस पे हम आए तो जो भी हम इंपोर्ट करेंगे ना हमारा टेम्पलेट, तो हमारे वेबसाइट में वो ऐसा दिखेगा इन शॉर्ट, ठीक है। तो अभी हम करते हैं इसको इंपोर्ट। हम जाते हैं फिर से स्टार्टर टेम्पलेट्स में और यहाँ पे जाके सिंपली आपको ये जो इंपोर्ट कंप्लीट साइट लिखा है उस पर क्लिक करना है, that's it. Okay, import पे क्लिक करने के बाद देखो अभी आपको वो क्या बता रहा है कि this starter template requires premium plugin. Okay, अभी ये जो टेम्पलेट है इसको ये learn-LMS और learn-course grid, ये दो प्लगइन है वो प्रीमियम लगने वाले हैं, ठीक है। बट वो क्या बोल रहा है, as these are third party premium plugins you will need to purchase, install and activate them first. Okay, तो आप ये भी कर सकते हो, बट अभी हमको चाहिए, हमको क्या करना है, सिर्फ हमें वेबसाइट का लेआउट देखना है। अभी हम ये लर्न डैश प्लगइन्स वगैरह कुछ नहीं करने वाले। जस्ट हम क्या करेंगे, इसको देखो यहाँ पे ऑप्शन है स्किप एंड इंपोर्ट, मतलब ये जो प्लगइन्स है दो उसको स्किप कर दो और बाकी का जो कंटेंट है ना वो इंपोर्ट कर दो हमारे वेबसाइट में। जस्ट हमें इस पे क्लिक करना है स्किप एंड इंपोर्ट पे, और यहाँ पे वो अभी आपसे थोड़ी इंफॉर्मेशन लेगा, जैसे कि I am a WordPress beginner, आप क्या हो, बिगिनर हो, इंटरमीडिएट हो या फिर एक्सपर्ट हो। हम सिंपली यहाँ पे कर देंगे बिगिनर। उसके बाद I am building website for, यहाँ पे क्लिक करके my self, और अगर आप क्लाइंट के लिए बना रहे हो तो आप my client पे क्लिक कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद एडवांस पे भी आप देख सकते हो, यहाँ पे दिखा हुआ है सब। अगर आप चाहते हो किसी को इंपोर्ट नहीं करना है आपको तो सिंपली इसको अनचेक कर सकते हो। बट अभी हमको क्या करना है, पूरी वेबसाइट का जो टेम्पलेट है उसको पूरा का पूरा इंपोर्ट करना है, तो ये सारे हम चेक ही रखेंगे। ओके, उसके बाद हम क्लिक करते हैं नेक्स्ट पे।
नेक्स्ट पे आने के बाद वो आपको पूछेगा आपका ईमेल आईडी दे दो और नेम डाल दो, ठीक है। ये अगर आप चाहो तो डाल सकते हो, या फिर देखो नीचे आपको लिंक मिलता है स्किप का, सिंपल उस पर क्लिक कर देंगे हम स्किप पे। अभी क्या हो रहा है, ये कंटेंट को इंपोर्ट कर रहा है, ठीक है, 0% पे है। तो ये कंप्लीट होने के बाद हम हमारी वेबसाइट को लाइव चेक करेंगे कि हमारी वेबसाइट कैसे दिख रही है। ओके, देखो हमारा जो टेम्पलेट है वो इंपोर्ट सक्सेसफुली हो चुका है। ओके, देखो यहाँ पे आ चुका है hurray the website imported successfully. Okay, मतलब जो हमारा टेम्पलेट था वो इंपोर्ट हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको जस्ट व्यू साइट के ऊपर क्लिक कर देंगे। ओके, अभी देखो ये न्यू टैब में हमारा वेबसाइट है जो ओपन हो जाएगा। ओके, अभी देखना जो सारा टेम्पलेट था पूरा के पूरा हमारे वेबसाइट पे आ चुका है। जैसे कि अभी हम इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो जो भी इमेजेस हमने टेम्पलेट पे देखे थे वही हमको हमारे अभी वेबसाइट पे मिल रहे हैं। ओके, सेम वैसा ही आ रहा है सर। अभी आप बोलोगे ये नीचे ऐसा क्यों आया है? ओके, ये नीचे ऐसा इसलिए आया है क्योंकि हमने जो हमारा विजेट का सेक्शन था उसमें ये ऐड किया था ऐसे, इसलिए वो ऐसे आ रहा है, ठीक है। तो बस देखा आपने, हमने कुछ ही टाइम के अंदर ही हमने पूरी वेबसाइट को ऐड कर दिया है। अभी आप बोलोगे हम इसको एडिट कैसे करेंगे, जैसे मुझे ये live a healthy life, learn from expert, ये सब मुझे चेंज करना है तो कैसे कर सकते हैं। ओके, सिंपल देखो यहाँ पे ऑप्शन है एडिट पेज पे जाएंगे और एडिट पेज पे जाने के बाद आप उसको ग्यूटनबर्ग एडिटर के थ्रू एडिट कर सकते हैं। ओके, अगर आपने ग्यूटनबर्ग वाली वीडियो नहीं देखी तो इससे पहले वो वाली वीडियो ज़रूर देखना, ठीक है। सिंपल हम इसको क्लोज कर देंगे, हमें कुछ पैटर्न वगैरह ऐड नहीं करना। मैं इसको क्लोज कर दिया। अभी यहाँ से आप इजीली ये जो कंटेंट है वो चेंज कर सकते हो। जैसे कि अभी मुझे ये निकालना है, यहाँ पे लिखना है जस्ट हेलो। ओके, अभी ये आपके ऊपर डिपेंड है आपको कैसा कंटेंट लिखना है, आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर इमेज चेंज करना है जस्ट इमेज पे क्लिक करना है और देखो यहाँ पे ऊपर आपको ऑप्शन मिलता है रिप्लेस का, जस्ट रिप्लेस पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको अगर इमेज अपलोड करना है तो इमेज अपलोड कर सकते हो, या फिर अगर आपकी मीडिया लाइब्रेरी में इमेज होगा तो वहाँ से आप इजीली ऐड कर सकते हो। जैसे कि अभी मैं इमेज लाइब्रेरी से ऐड करता हूँ, मैंने उस पर क्लिक कर दिया और यहाँ से आप कोई भी इमेज ऐड कर सकते हो। जैसे कि हम इसको सिलेक्ट करते हैं, यहाँ से मैं सिलेक्ट करता हूँ तो ये जो इमेज है ना वो चेंज हो गया, ठीक है। आप ऐसे बहुत सारे इसमें चेंजेस कर सकते हो आपके अकॉर्डिंग, आपको जैसा वेबसाइट को बनाना है आप बना सकते हो, ठीक है। होने के बाद सिंपल जस्ट अपडेट पे क्लिक करना है होने के बाद अगर हम इसको व्यू करेंगे तो अभी आप देखोगे कि जो हमने चेंजेस किए हैं वो यहाँ पे आ चुके हैं। जैसे कि हमने ये टेक्स्ट चेंज किया था और ये जो इमेज था ये हमने चेंज कर दिया है। ओके, तो आप आपके अकॉर्डिंग एडिट कर सकते हो। ओके, टेम्पलेट ऐड होने के बाद और भी 2-3 पेजेस हमारे वेबसाइट में ऐड हो गए हैं, जैसे कि ऑल कोर्सेज, अबाउट और कॉन्टैक्ट। अगर हम पेजेस में जाते हैं और अभी आप यहाँ पे देखोगे तो देखो ये अबाउट वाला पेज ऐड हुआ है। इसको हम अगर न्यू टैब में ओपन करते हैं तो इसमें भी अबाउट का जो पूरा कंटेंट था वो पूरा आ चुका है यहाँ पे। ठीक है, सेम विथ ऑल कोर्सेज, इसको हम अगर ओपन करते हैं तो ये भी ऑल कोर्सेज का पेज था वो आ चुका है। अभी ये यहाँ पे क्यों आया है ID_course_list, क्योंकि हमने जो वो प्लगइन था ना लर्न डैश वाला, जो कि प्रीमियम प्लगइन है, उसको इंस्टॉल नहीं किया है, इसलिए वो हमें जस्ट ये शॉर्ट कोड दिखा रहा है। ओके, उसके बाद और पेजेस हमको मिला था जो है कॉन्टैक्ट पेज, इसको हमने ओपन किया तो सेम जैसा हमारे टेम्पलेट पे डिजाइन था वो हमको यहाँ पे मिल चुका है। ओके, और ये क्या करता है, टेम्पलेट जितने भी रिक्वायर्ड प्लगइन्स है ना वो भी इंपोर्ट कर देता है। जैसे कि अगर मैं इंस्टॉल प्लगइन पे गया तो हम देखेंगे हमको जैसे कि कॉन्टैक्ट फॉर्म 7 हमारा पहला था, WP forms light ये प्लगइन उसने ऐड कर दिया है। ठीक है, एक्स्ट्रा। तो जो जो प्लगइन्स इसको रिक्वायर्ड रहते हैं जो टेम्पलेट के लिए, तो वो ऐड कर देता है। तो I hope आपको ये छोटा सा वीडियो समझ आया होगा। इसमें जस्ट हमने देखा कि हम wordpress को 10 मिनट्स के अंदर ही कैसे क्रिएट कर सकते हैं इजीली, जस्ट डिजाइन, राइट। और उसके बाद हम अपनी रिक्वायरमेंट के according content, images, design change कर सकते हैं, हमें जैसा चाहिए वैसा। ओके, सो I hope आपको ये वीडियो समझ आया होगा। ओके, अगर आपको डिटेल में सीखना है wordpress का वेबसाइट कैसे डिटेल में बना सकते हैं, हमको एक पर्टिकुलर डिज़ाइन चाहिए तो उसको कैसे बना सकते हैं, तो मैं ये सारी चीज़ें नेक्स्ट कोर्स आएगा उसमें हम करने वाले हैं। ओके, उसमें हम बहुत ही डिटेल में देखने वाले हैं। उसमें हम एलिमेंटर पेज एडिटर है जो कि एक बहुत ही बेस्ट फ्री पेज एडिटर है, वो भी हम देखने वाले हैं। उसमें हम डीवी पेज बिल्डर भी देखने वाले हैं जो कि बेस्ट पेड पेज बिल्डर है wordpress में। ओके, तो ये दोनों हम नेक्स्ट कोर्स आएगा तब देखने वाले हैं। सो I hope आपको ये पूरी wordpress की सीरीज समझ आई होगी, सारे वीडियोस समझ आए होंगे। अगर आपको किसी भी वीडियो में प्रॉब्लम हो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक पर कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को यही ख़त्म करते हैं और मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching video, please like, share and subscribe to the channel. Thank you.